नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव खत्म होने के बाद एनडीए की सरकार बन गई। 125 सीट के साथ एनडीए ने जीत अपनी दर्ज की और लगातार सातवीं बार बिहार में मुख्यमंत्री के तौर पर nitish kumar ने शपथ लिया। nitish kumar बिहार के मुख्यमंत्री बन गए। वहीं कल विधानसभा का पांचवां सत्र था। पांचवें सत्र के दौरान सदन में जब nitish kumar और तेजस्वी यादव आमने सामने आए, जबरदस्त हंगामा छिड़ गया। वहीं आपको बता दें कि nitish kumar ने कल सदन में तेजस्वी यादव को जमकर उन्होंने खरी खोटी सुनाई और जमकर nitish kumar तेजस्वी यादव पर गरजे। वहीं अब इस पूरी बात पर लोक जनशक्ति पार्टी के सुप्रीमो चिराग पासवान ने अपना बयान दिया। आपको बता दें कि मीडिया से बातचीत करने के दौरान चिराग पासवान ने कल सदन में जो कुछ भी nitish kumar और तेजस्वी यादव के बीच हुआ, जो हंगामा हुआ, जो nitish kumar का रौद्र अवतार कल सदन में दिखा, तेजस्वी यादव को उन्होंने जमकर जो सुनाया, उस पर अब लोजपा के सुप्रीमो चिराग पासवान ने अपना बयान दिया है। क्या कुछ कहा है चिराग पासवान ने, आप खुद सुनिए।
देखिए, पर्सनल अटैक मैं कभी भी मैं इसका पक्षधर नहीं रहा हूँ और हमेशा मैंने इस बात को कहा है कि आप, आप नीतिगत आप आरोप लगाएं, पर जब आप व्यक्तिगत टिप्पणी करते हैं और जिस आक्रोश में, आ, आ, वहाँ पर संवाद हुए, दोनों तरफ से ही हुए, आ, मैं किसी एक तरफ को मैं दोषी नहीं मानूंगा, दोनों तरफ से ही जिस तरीके से संवाद हुए, आप नीतियों का विरोध कीजिए, आप अपनी बातों को, आ, शब्दों की मर्यादा में रखते हुए भी आप अपनी बातों को रख सकते हैं, बट जिस तरीके से दोनों तरफ से सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो, दोनों की तरफ से जिस तरीके से, आ, मर्यादा को लांघते हुए अपनी बातों को कहा गया, आक्रोश इतना ज्यादा था, आ, मुझे लगता है ये उचित नहीं है। इसको बेहतर माहौल में भी इस चर्चा को रखा जा सकता था।
तो सुना आपने, लोक जनशक्ति पार्टी के सुप्रीमो चिराग पासवान ने कहा है कि व्यक्तिगत यह मामला हो गया, इसीलिए सदन में इस पे हंगामा छिड़ गया। चिराग पासवान ने तेजस्वी और nitish kumar के बीच इस हंगामे पे अपना बयान दिया है। वहीं आपको बता दें कि लोक जनशक्ति पार्टी ने बिहार विधानसभा चुनाव में महज एक सीट दर्ज की। वहीं आपको बता दें कि बिहार में लगातार nitish kumar फिर से मुख्यमंत्री बने हैं और साथ ही साथ अब आपको बता दें कि सत्ता पक्ष पर विपक्ष अब भी जमकर हंगामा कर रहा है, जमकर बवाल छेड़ रहा है, जमकर निशाने साध रहा है। वहीं आपको बता दें कि तेजस्वी यादव भी लगातार सदन में नीतीश सरकार पर लगातार वो भी निशाना साध रहे हैं, लेकिन कल सदन में nitish kumar के इस अवतार को, उनके रौद्र अव-, अवतार को देखकर ऐसा लगा जैसे nitish kumar के सब्र का बांध टूट गया। और क्या कुछ कह दिया nitish kumar ने, वो तो आपने सुना ही है। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए Nation News को। धन्यवाद।